गुड मॉर्निंग क्लास आज का टॉपिक है लिगेंड फील्ड थ्योरी या फिर इसको हम बोल सकते हैं एडजस्टेड क्रिस्टल फील्ड थ्योरी या फिर इसको हम बोल सकते हैं molecular orbital theory. Okay, main focus है जो मेटल कॉम्प्लेक्सेस होते हैं उनकी मॉलिक्यूलर Orbital Theory कैसी होती है, उनके मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम कैसे बनते हैं, तो उसी का एक्सप्लेनेशन है इस लेक्चर में। ओके, तो अगर हम क्रिस्टल फील्ड थ्योरी की बात करें, क्रिस्टल फील्ड थ्योरी के अकॉर्डिंग क्या होते थे, जब मेटल होते थे, जो मेटल होते हैं वो जब लिगेंड के साथ बॉन्ड बनाते थे या फिर लिगेंड के साथ जो बॉन्ड बनाते थे तो उनमें आयनिक इंटरेक्शन होता था। मेटल जो है पॉजिटिव चार्ज कैरी करता था और लिगेंड जो होता है वो नेगेटिव चार्ज कैरी करता था। ऐसा क्रिस्टल फील्ड थ्योरी में बताया गया था और इन दोनों में एक आयनिक इंटरेक्शन होता था जिसकी वजह से इनमें बॉन्ड बनते थे। क्रिस्टल फील्ड थ्योरी में जो जैसे आपका ये कोबाल्ट अमोनिया के लिगेंड है, छः अमोनिया के लिगेंड है और वो कोबाल्ट मेटल के साथ क्या है, आयनिक इंटरेक्शन के साथ अट्रैक्ट है। तो उन्होंने कहा कि जैसे कोबाल्ट पे पॉजिटिव और लिगेंड पे नेगेटिव चार्ज आता है, उन, क्रिस्टल फील्ड थ्योरी के अकॉर्डिंग मेटल कॉम्प्लेक्सेस को इन्होंने NaCl के साथ कंपेयर किया था। जैसे सॉल्ट जो होते हैं पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज कैरी करते हैं, ऐसे मेटल्स भी जो होते हैं वो पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज कैरी किए हैं। लेकिन जब ई एस आर से I R C L six को देखा गया तो होना क्या चाहिए था, इनके पास भी आयनिक इंटरेक्शन होना चाहिए था और एक पॉइंट चार्ज होना चाहिए था मेटल के पास और ये डाइपोल, डाइपोल्स होने चाहिए थे इसमें। लेकिन जब ई एस आर से इस वाले, इस पर्टिकुलर कॉम्प्लेक्स को देखा गया तो इसमें क्या हो रहा था, हाइपरफाइन स्प्लिटिंग, थोड़ी बहुत स्प्लिटिंग हो रही थी और delocalisation of electron of d orbital on to six chloride atom. ठीक है, मतलब जो, ये I R के जो डी ऑर्बिटल के जो इलेक्ट्रॉन थे वो डीलोकलाइज्ड हो रहे थे और किसके पास, क्लोरीन एटम के पास। तो इससे प्रूव होता है कि इसमें कुछ ना कुछ, सम, कोवेलेंट कैरेक्टर भी पाए गए। ऐसे ही जो हमारा के एम एन एफ थ्री है या फिर के एन आई एफ थ्री है, इनको जब एन एम आर से देखा गया तो इनमें भी कोवेलेंट कैरेक्टर मिला। तो अब क्रिस्टल फील्ड थ्योरी में सिर्फ आयनिक इंटरेक्शन के बिहाफ पे बताया गया था, लेकिन उसमें कुछ एक्सपेरिमेंट जैसे ई एस आर से देखा गया, एन एम आर से देखा गया, तो कुछ कॉम्प्लेक्सेस ऐसे भी मिले जिसमें कोवेलेंट कैरेक्टर मिल रहे थे। तो इसी क्रिस्टल फील्ड थ्योरी को थोड़ा सा मॉडिफाई किया गया, थोड़ा सा एडजस्ट किया गया, जिसको हम बोलते हैं एडजस्टेड क्रिस्टल फील्ड थ्योरी या फिर मॉडिफाइड क्रिस्टल फील्ड थ्योरी। और वो किसके बिहाफ पे मॉडिफाई किया गया, लिगैंड के बिहाफ पे। जो लिगैंड्स आते थे उनको, उनके बिहाफ पे इसको मॉडिफाई किया गया। तो इसको हम बोल सकते हैं लिगैंड फील्ड थ्योरी या फिर मॉलिक्यूलर Orbital Theory.
तो अगर हम लिगैंड फील्ड थ्योरी या मॉलिक्यूलर Orbital Theory की बात करें तो देखो मॉलिक्यूलर Orbital Theory के अकॉर्डिंग क्या होता है, जैसे हमारे पास ए बी टू हेट्रोडायटॉमिक मॉलिक्यूल है, इसमें ये जो हमारा ए है और ये हमारा क्या है, बी है। तो जब हम इसका मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम बनाते हैं तो जो ए होता है, इसको कैपिटल लिख लो, कोई दिक्कत हो तो। तो जो ए है और ये जो बी एटम है, ये दोनों आपस में कंबाइंड होते हैं। अच्छा एक चीज़ और, हेट्रोडायटॉमिक मॉलिक्यूल है तो एक की एनर्जी लो होगी और दूसरे की एनर्जी क्या होगी, हाई होगी। ये मैंने आपको मॉलिक्यूलर Orbital Theory में बताया हुआ है। तो जैसे ए है, ओके, और ये हमारा बी एटम है, ये ए और ये बी एटम आपस में कंबाइंड होंगे तो एक एंटी बॉन्डिंग बनेगा और दूसरा, सॉरी, एक बॉन्डिंग बनेगा और दूसरा एंटी बॉन्डिंग बनेगा। ठीक, अगर हमारा ये ए एटम इस ए बी बॉन्डिंग मॉलिक्यूल के साथ ज़्यादा क्लोज है, ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इस पर ज़्यादा आएगी। ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो हम इसको क्या लिखेंगे, ए नेगेटिव, और इसको क्या लिखेंगे, बी पॉजिटिव। लेकिन अगर हमारा ये bonding molecular A B, A B bonding molecular orbital इस बी ऑर्बिटल के क्लोज होता तो बी पे नेगेटिव चार्ज का ज़्यादा पावर रहता। ठीक है, तो हम क्या लिखते हैं, बी नेगेटिव और ए पॉजिटिव। तो हमने वही लिखा है कि अगर हमारा बॉन्डिंग ए के नियरर है, क्लोज टू ए, ठीक है, इसको हम ए मान लो, ए के नियरर है तो ए पे नेगेटिव चार्ज और बी वाले पे क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। लेकिन अगर हमारा बॉन्डिंग जो है बी के नियरर है तो अब जो ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है ये किस पे ज़्यादा वर्क करेगी, बी पे, तो बी हमारा नेगेटिव और ए हमारा क्या हो जाएगा, पॉजिटिव। ठीक है, यहाँ मैंने लिखा भी है larger energy gap between atomic orbital then more the ionic character. जितना ज़्यादा एनर्जी गैप होगी एटॉमिक ऑर्बिटल्स में उतना ही ज़्यादा आयनिक कैरेक्टर इसमें प्रोड्यूस होगा। ठीक है, अब अगर हम कॉम्प्लेक्सेस की बात करें तो कॉम्प्लेक्सेस में हमारे क्या होते हैं, मेटल होते हैं और लिगैंड होते हैं। क्रिस्टल फील्ड थ्योरी के अकॉर्डिंग इन दोनों में इंटरेक्शन होता है, लेकिन और भी एक्सपेरिमेंट हुए उसमें ये बताया गया कि इसमें कुछ कोवैलेंट कैरेक्टर भी पाए गए। तो मेटल में हमारे कौन-कौन से ऑर्बिटल होते हैं, मेटल में हमारा डी ऑर्बिटल होता है, एस ऑर्बिटल होता है और पी ऑर्बिटल होता है। अगर हम लिगैंड की बात करें तो जो लिगैंड होता है वो मेटल से क्या कर रहा है, ओवरलैप कर रहा है। ढेर सारे ligand overlap with several ligand orbitals. अब हमारे जो लिगैंड के ऑर्बिटल होते हैं वो क्या हो सकते हैं, वो या तो एस होंगे या फिर एस पी हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स होंगे। ठीक है, और ये जो डिफरेंट लिगैंड्स ऑर्बिटल होते हैं ये आपस में कंबाइंड होके एल जी ओ फॉर्म करते हैं, जिनको हम कंपोजिट ऑर्बिटल्स भी बोलते हैं।
मेटल ऑर्बिटल को और थोड़ा सा डिस्कस करते हैं, जैसे मेटल डी ऑर्बिटल, ठीक। मेटल डी ऑर्बिटल में हमारे डी ऑर्बिटल होते हैं, एस ऑर्बिटल होता है और पी ऑर्बिटल होता है। डी ऑर्बिटल, ये मैंने क्रिस्टल फील्ड थ्योरी में, कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री में पढ़ाया हुआ है कि डी ऑर्बिटल में फाइव ऑर्बिटल्स होते हैं जो डिजनरेट हो जाते हैं, डबली डिजनरेट और ट्रिपली डिजनरेट। तो ये जस्ट जो हमारे मेटल डी ऑर्बिटल्स होते हैं, फाइव ऑर्बिटल्स होते हैं, one two three four five. तो इसमें जो ट्रिपली डिजनरेट होते हैं उसको हम टी टू जी से, और जो डबली डिजनरेट होते हैं उसको हम ई जी से डिनोट करते हैं, ठीक। जो हमारा एस ऑर्बिटल होता है ये डिजनरेट नहीं होता है, तो इसको हम ए वन जी से डिनोट करते हैं। और जो हमारा पी ऑर्बिटल होता है इसको हम लिखते हैं T one U, okay, triply degenerate होते हैं और टी वन यू. अच्छा, यहाँ पे यू क्या है? यू का मतलब होता है अनजीरेट। यहाँ पे जी क्या है? जी का मतलब होता है जीरेट। यहाँ भी देखो जी जी लिखा है, इसका मतलब होता है जीरेट। अब आइए समझते हैं जीरेट और अनजीरेट क्या है। तो अगर हम पी ऑर्बिटल की बात करें, अगर हम पी ऑर्बिटल्स की बात करते हैं बेटा, तो ये है हमारे पी ऑर्बिटल्स, ठीक। ये हमारा एक्स, इसको मान लो, इसको वाई मान लो और इसको जेड मान लो। तो इसमें क्या है, एक की लोब, एक लोब प्लस में होती है, दूसरी माइनस में, एक प्लस में दूसरी माइनस में, एक प्लस में दूसरी माइनस में। तो अगर हम यहाँ से सेंटर ऑफ सिमेट्री देखें तो यहाँ जाने पे पॉजिटिव है और यहाँ जाने पे नेगेटिव है, मतलब ये क्या है, अनजीरेट है। ऐसे ही इसका देखो, यहाँ जाने पे पॉजिटिव है, यहाँ जाने पे नेगेटिव है, यहाँ जाने पे पॉजिटिव, यहाँ जाने पे नेगेटिव। तो ये क्या होते हैं, अनजीरेट। और अनजीरेट के लिए हम लिखते हैं यू. लेकिन अगर हम एस ऑर्बिटल की बात करें तो एस ऑर्बिटल का अगर हम एक ही फेज लें तो या तो ये पॉजिटिव फेज में होगा और या फिर ये नेगेटिव फेज में होगा। तो अगर हम यहाँ से सेंटर ऑफ सिमेट्री देखें तो जितना नेगेटिव यहाँ मिलेगा उतना ही नेगेटिव यहाँ मिलेगा। तो इसमें कॉस प्रेजेंट होता है और जिसमें कॉस प्रेजेंट होता है वो सभी के सभी क्या होते हैं, जीरेट होते हैं। तो ये क्या हो जाएंगे, जीरेट। डी ऑर्बिटल की बात करें तो डी ऑर्बिटल्स में फोर लोब्स होते हैं, कुछ इस टाइप का देखो, ठीक है। अगर ये पॉजिटिव है तो ये भी पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है तो ये नेगेटिव है। अगर हम यहाँ से सेंटर ऑफ सिमेट्री देखें तो यहाँ जाने पे नेगेटिव है, यहाँ जाने पे भी नेगेटिव है, यहाँ जाने पे पॉजिटिव है, यहाँ जाने पे पॉजिटिव है। तो इसमें क्या होते हैं, सेंटर ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट होती है, इसलिए ये क्या होते हैं, जीरेट होते हैं। तो I hope आपको समझ में आया होगा यहाँ पे जी ई जी क्यों लग रहा है और यहाँ पे यू क्यों लग रहा है। पी ऑर्बिटल्स हमारे क्या होते हैं, अनजीरेट होते हैं, बाकी एस और डी ऑर्बिटल्स हमारे क्या होते हैं, जीरेट होते हैं।
अब आइए हम पढ़ते हैं S orbital of metal. S orbital of metal को हमने किससे डिनोट किया था? ए वन जी से। और ये एस ऑर्बिटल हमारे क्या होते हैं? जी रेड होते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं, जैसे हमारा कोई मेटल है, मेटल कौन पे पॉइंट चार्ज होता है, ठीक है, मेटल है, ये मेटल का हम मान लें, इसको कौन सा एक्सेस मान लें, वाई एक्सेस मान लें, इसको हम जेड एक्सेस मान लें और इसको, सॉरी, इसको हम एक्स एक्सेस मान लें और इसको हम जेड एक्सेस मान लें। तो ये थ्री कोऑर्डिनेट हो जाएंगे हमारे किसके, मेटल्स के, ठीक है। तो हम इसको बोल सकते हैं there are three coordinate X Y and Z, okay. और इन्हीं कोऑर्डिनेट मतलब इन्हीं एक्सेस पे ही हमारे लिगेंड्स क्या होते हैं, आते हैं। तो हम बोल सकते हैं and L G O would come. L G O मतलब क्या हो जाएगा आपका, लिगेंड ग्रुप ऑर्बिटल्स। इनके लिए एक कंडीशन भी मस्ट होनी चाहिए, जो लिगेंड ग्रुप ऑर्बिटल या एल जी ओ जो आते हैं उनकी सिमेट्री हमारे मेटल ऑर्बिटल की सिमेट्री से मैच होनी चाहिए, ये मस्ट है, ओके। अब जैसे हमें S orbital of metal A G का देख, देखना है, ठीक है, तो ये हमारा एस ऑर्बिटल हो गया। एस ऑर्बिटल का हमने एक फेज लिया है, पॉजिटिव फेज, ओके। तो जो लिगेंड्स आ रहे हैं, मान लो लिगेंड्स हमारे एक्स एक्सेस से आ रहे हैं, तो ये पार्ट जो हो जाएगा, हम ऐसे ही बोल सकते हैं, जो हमारे लिगेंड होते हैं, ligand always approach to the positive sign. जो लिगेंड्स होते हैं ये पॉजिटिव साइन से अप्रोच करते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों होंगे, लेकिन पॉजिटिव साइड से हमारे लिगेंड्स क्या होते हैं, अप्रोच करते हैं, ठीक है। और इस पार्ट को हम बोलेंगे positive part of X coordinate, इसको हम बोलेंगे positive part, negative part of X coordinate, ठीक है। ये प्लस में होगा तो ये माइनस में होगा। ऐसे इसको हम बोलेंगे positive part of Y coordinate और इसको हम बोलेंगे negative part of Y coordinate. इसको हम बोलेंगे positive part of Z coordinate और इसको हम बोलेंगे positive part of negative part of Z coordinate, ठीक है। तो ये कोऑर्डिनेट हो गया। अब लिगेंड्स हमारे इन्हीं से आते हैं, यहाँ से आएंगे, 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 यहाँ से आएंगे। तो अगर हम इसका समेशन निकालें तो समेशन क्या हो जाएगा, ये जो, ये जो आपका ए, ये मैंने जो कैपिटल ए वन जी लिखा है, ये क्या हो जाएगा, ये हमारे मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का हो जाएगा। और जो हम स्मॉल लिखते हैं ए वन जी, ये हमारे क्या हो जाता है, एटॉमिक ऑर्बिटल। बात समझ में आ रही है, ठीक। जैसे ये एस मेटल का ऑर्बिटल है तो इसके लिए हमने ए वन जी लिखा है, लेकिन ये सबमिशन हमारा सबका निकलेगा, लिगेंड का भी और मेटल का भी, तो हम इसको कैपिटल में लिखेंगे। तो इसको हम बोल सकते हैं wave function of L G O. ये जो हमारा ए वन जी है ये क्या हो जाएगा, wave function of L G O.
इसका समेशन निकालेंगे तो one upon under root six, ये क्या हो जाएगा सिग्मा एक्स, क्योंकि ये जो हमारे आ रहे हैं ऑर्बिटल्स ये क्या बनाएँगे, एस ऑर्बिटल हमेशा क्या बनाता है, सिग्मा बॉन्ड बनाता है। तो अगर हम इसको सिग्मा एक्स लिखेंगे, ठीक है, फिर प्लस क्या हो जाएगा हमारा सिग्मा माइनस एक्स, ऐसे ही sigma Y plus sigma minus Y, ऐसे ही sigma Z X Z S, फिर उसके बाद क्या हो जाएगा sigma minus Z, sorry sigma minus Z, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा summation of wave function of L G O. Okay, यहाँ पे जो हमारा सिग्मा होता है ये wave function of contributing orbitals होते हैं। अच्छा, आप ये सोच रहे हैं कि ये one upon under root six कहाँ से आया, तो ये नॉर्मलाइजेशन होता है, normalization of wave function. Normalization of wave function में जैसे हमने साई लिया, ठीक है, ये जो साई है ये होता है हमारा wave function of molecular orbital, ये, ये साई हमारा wave function of molecular orbital होता है, और ये जो फाई होता है, ये फाई ये हमारा क्या हो जाएगा wave function of atomic orbital. तो इसका हम निकालते हैं समेशन, नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट निकालेंगे तो हमारा one upon under root two आएगा। अच्छा, होता क्या है कि अगर हम साई को देखें तो साई का फॉर्मूला होता है C one phi one plus C two phi two, जितने हमारे कोफिशिएंट लगे हैं हम सबको ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो इस ये वन है, ये भी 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 वन है, तो हम सबका स्क्वायर ले लेते हैं, one square plus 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 one square, तो क्या हो जाएगा हमारा सिक्स, ठीक है। अब अगर हम इसका नॉर्मलाइजेशन कंडीशन देखें तो हम कैसे करते हैं, C one square plus C two square, जितने भी हमारे पास हों कोफिशिएंट उन सभी को हम ऐड करते हैं, ठीक है। तो ऐड करने पर हमारा जो नॉर्मलाइजेशन कंडीशन है वो वन आना चाहिए। अगर ये वन नहीं आ रहा है तो तो हम इसको नॉर्मलाइजेशन कंडीशन को नॉर्मलाइज करने के लिए क्या कर देते हैं, one upon under root C one square plus C two square जितना भी है हम उसको अंडर रूट कर देते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास सिक्स है इसलिए हम लिख देंगे इसको one upon under root six, और यही मैंने इसको यहाँ पे रखा है। तो I hope ये आपको समझ में आया होगा। इसके पहले हमने बात की थी एस ऑर्बिटल ऑफ मेटल, ठीक है। अब हम बात करेंगे LGO formation of P orbitals, ठीक है, ऑफ मेटल, इन मेटल, ठीक। तो मेटल्स में देखो तीन ऑर्बिटल्स में P X, P Y, P Z. तो अगर हम मेटल का पी एक्स लेते हैं तो पी एक्स में एक लोब आपकी पॉजिटिव होती है और एक लोब आपकी नेगेटिव होती है, और ये हमने एक्सेस बना दिए हैं, ठीक है। ये हमारा पॉजिटिव कोऑर्डिनेट है एक्स का और ये हमारा negative coordinate of X axis है। ओके, अब लिगेंड किधर से अप्रोच करेगा, इधर से भी अप्रोच करेगा और इधर से भी अप्रोच करेगा। और मैंने आपको पहले ही बताया था लिगेंड ऑलवेज किस साइड से अप्रोच करते हैं, पॉजिटिव साइड से, पहले पॉजिटिव आता है फिर नेगेटिव आता है। ठीक, तो अगर हम इसका समेशन लिखेंगे तो समेशन क्या हो जाएगा, P X, P X is equal to क्या हो जाएगा, ये हमेशा क्या बनाएँगे, सिग्मा बॉन्ड ही बनाएँगे क्योंकि हेड टू हेड ओवरलैपिंग हो रही है। ये मेटल का ऑर्बिटल है, इधर क्या हो जाएँगे आपके लिगेंड के ऑर्बिटल हो जाएँगे। तो हम क्या लिखेंगे, सिग्मा एक्स, ठीक है, क्योंकि ये सिग्मा बनाएगा। फिर उसके बाद ये देखो ये नेगेटिव है, ठीक है, तो हम यहाँ नेगेटिव लिखेंगे। फिर ये हमारा कौन सा कोऑर्डिनेट है, माइनस कोऑर्डिनेट है, तो हम लिखेंगे सिग्मा माइनस एक्स। अब इसका हम समेशन निकालेंगे तो समेशन क्या हो जाएगा, summation P X equal to क्या हो जाएगा, one upon under root two sigma X minus sigma minus X. Okay, ये, ये one upon under root वैसे ही आएगा जैसे one upon under root six आया है। ठीक, अगर हम पी वाई के लिए लेंगे तो सेम वही चीज़ हो जाएगी, ये सिग्मा एक्स की जगह वाई हो जाएगा और यहाँ भी एक्स की जगह वाई हो जाएगा। ऐसे ही जेड का लेंगे तो जेड में भी एक्स की जगह जेड हो जाएगा और यहाँ पे माइनस एक्स की जगह माइनस जेड हो जाएगा। ठीक, अब बात करते हैं LGO formation of D orbital. ये डी ऑर्बिटल है, सॉरी डी ऑर्बिटल। ठीक, LGO formation of D orbital in metal. बेटा ये थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है, LGO formation of P orbital in metal, in metal. ठीक, आप LGO formation of D orbital in metal में देखें तो जो डी ऑर्बिटल होते हैं उसमें फाइव ऑर्बिटल्स होते हैं। एक होता है आपका D X Y, D Y Z, D Z X और दूसरा होता है आपका D X square minus Y square और डी जेड स्क्वायर। ये आपके ट्रिपली डिजनरेट होते हैं, इसको हम लिखते हैं टी टू जी से, और ये आपके डबली डिजनरेट होते हैं, इसको लिखते हैं हम ई जी से। लेकिन जो हमारे लिगेंड्स होते हैं वो एक्सेस पे आते हैं, विट ये ऑर्बिटल्स हमारे बिटवीन the access होते हैं तो ये सिग्मा बॉन्ड नहीं बनाएँगे। ये हमारे ऑन the access होते हैं तो ऑर्बिटल्स जो आते हैं वो लिगेंड्स जो होते हैं वो एक्सेस से आएँगे तो हमारे इन्हीं इन्हीं के साथ इनकी सिमेट्री मैच करेगी, तो इनकी बात हम नहीं करते हैं। अगर हम इसकी बात करें D X square minus Y square की, तो ये हमारा मेटल हो गया और ये मेटल के ऑर्बिटल्स हो गए D X square minus Y square. तो एक लोब पॉजिटिव में, दूसरी लोब नेगेटिव में होती है। देखो इसमें क्या है, ये जी रेड होते हैं। अब मान लो एक हमारा जो लिगेंड है वो एक्स एक्सेस से आ रहा है और वाई एक्सेस से आ रहा है, ठीक है। तो इसका जब हम समेशन लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, D x square minus y square, यहाँ पे क्या है सिग्मा एक्स, यहाँ पे क्या है देखो बेटा ये पॉजिटिव है इसलिए हम प्लस लगाएंगे, फिर सिग्मा माइनस एक्स, ठीक। अब यहाँ पे ये नेगेटिव है तो हम क्या लिखेंगे माइनस सिग्मा वाई, यहाँ पे भी नेगेटिव है तो माइनस सिग्मा माइनस वाई, क्योंकि ये अपोजिट कोऑर्डिनेट है, ठीक है, ये हो जाएगा। अब इसका नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट लिखेंगे तो क्या हो जाएगा one upon under root four, जैसे मैंने आपको one upon under root six और one upon under root two बताया, वैसे ये क्या हो जाएगा one upon under root four, क्योंकि देखो यहाँ पे one, one two three four है, ठीक। तो इसका क्या हो जाएगा sigma x plus minus sigma x minus y minus sigma minus y. अब अगर हम formation of D Z square की बात करें, ठीक है, तो जी डी जेड स्क्वायर को हम कैसे लिख सकते हैं, डी जेड स्क्वायर को हम अगर देखें तो डी जेड स्क्वायर को कैसे लिख सकते हैं, D Z square minus x square plus D Z square minus y square, क्योंकि जो डी जेड स्क्वायर होता है बेटा उसका ये ऐसे बनता है, ये आपका डी जेड स्क्वायर होता है और यहाँ पे क्या होता है x square minus y square होता है, ठीक है। ये आपका नेगेटिव होता है और ये आपका क्या होता है पॉजिटिव होता है। तो जी डी जेड स्क्वायर को हम ऐसे लिख सकते हैं, ठीक। तो डी अगर हम डी जेड स्क्वायर और एक्स स्क्वायर का लोब बनाए तो कैसे बनेगा, ये बनेगा, ये जेड एक्सेस हो गया और ये आपका क्या हो गया एक्स एक्सेस हो गया, ये पॉजिटिव पॉजिटिव हो गया, ये नेगेटिव नेगेटिव हो गया। ऐसे ही अगर हम D Z square y square का बनाएं तो ये आपका जेड एक्सेस है और ये आपका वाई एक्सेस है, तो ये हो गया, ठीक है। इन दोनों को हम कंबाइंड भी कर सकते, कर देंगे। तो अगर हम इन दोनों को कंबाइंड करें तो देखो बीच में हमारे क्या आ रहे हैं नेगेटिव साइन आ रहे हैं और अप डाउन हमारे क्या आ रहे हैं पॉजिटिव साइंस। तो हम क्या कर रहे हैं इसको, ये मेटल है, ये बीच का पार्ट हो जाएगा जिसमें हम लिखते हैं x square minus y square और ये हमारे क्या हो जाएगा जेड स्क्वायर का ऑर्बिटल हो जाएगा, ठीक है, ओके। अब अगर हमारा, अब हमारा जो लिगेंड है वो इस एक्सिस से भी अप्रोच कर सकता है और यहाँ से भी अप्रोच कर सकता है। ये positive part of x coordinate है, ये negative part of x coordinate है। ये, ये अच्छा ये तो एरो ये लगा है, सॉरी, ये positive part of z coordinate है और ये negative part of z coordinate है। बनाएंगे लेकिन ये सिग्मा बॉन्ड है, ठीक है। अब क्या हो जाएगा D Z square minus x square का अगर हम समेशन निकालें तो क्या हो जाएगा, देखो इसका अगर हम समेशन निकालते हैं तो ये क्या हो जाएगा, सिग्मा, अब यहाँ पे क्या है, माइनस है, तो हम क्या लिखेंगे, सिग्मा माइनस जेड प्लस, क्योंकि यहाँ पे प्लस साइन आ रहा है तो हम क्या लिखेंगे, सिग्मा प्लस जेड, फिर माइनस सिग्मा एक्स, फिर minus sigma minus x. Okay बेटा, ऐसे ही Z D Z square minus Y square का निकालेंगे तो क्या हो जाएगा आपका, minus sigma Z plus sigma Z minus sigma Y minus sigma minus Y. ये जो माइनस चार्जेस आते हैं बेटा, ये इसके बिहाफ पे आते हैं, इसके बिहाफ पे, ठीक है। अब इसका हम समेशन निकालें तो summation of D Z square क्या हो जाएगा, summation of D Z square minus X square plus summation of D Z square minus Y square. इन्हीं दोनों को हम क्या कर रहे हैं, कंबाइन करके यहाँ पे लिख दे रहे हैं। और कंबाइन करके जब हम इसका कोफिशिएंट कांस्टेंट लिखें, नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट लिखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, अंडर रूट ट्वेल्व। इसको आप सॉल्व करके देखिएगा, और इसको मैंने यहाँ पे ये सॉल्व करके यहाँ पे लिख दिया है। ओके, अब आइए बात करते हैं sigma bonding in molecular orbital diagram of octahedral complexes. तो ऑर्बिटल्स हमारे कौन कौन से थे, ऑर्बिटल्स हमारे जो थे वो क्या थे, एस थे, पी थे, डी जेड स्क्वायर और D X square minus Y square. जो ऑर्बिटल्स हमारे बिटवीन the access लाई करते थे उनकी बात हम नहीं कर रहे हैं, ठीक। अच्छा, एस के लिए हमने लेवल क्या लिखा था, या तो हम कैपिटल ए वन जी लिख सकते हैं या फिर हम स्मॉल ए वन जी लिख सकते हैं। पी के लिए हमने जो ऑर्बिटल्स लिखे थे वो क्या लिखे थे, या तो कैपिटल टी वन यू या फिर क्या स्मॉल टी वन यू। ये आपके अनजीरेट होते हैं और ट्रिपली डीजनरेट होते हैं। डी जेड स्क्वायर के लिए हम या तो ई जी लिखते हैं, कैपिटल ई जी या फिर स्मॉल ई जी, ठीक है। ये हमारे क्या होते हैं, डबली डीजनरेट। और X square minus Y square के लिए हम क्या लिखेंगे, कैपिटल ई जी या फिर ई जी लिखेंगे। ये दोनों ऑर्बिटल के लिए क्या डबली डीजनरेट होते हैं तो इसलिए ई जी लिखेंगे इनके लिए। अच्छा, नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट जो हमने निकाले थे, एस का क्या निकाला था, one upon under root six, P के लिए हमने one upon under root two निकाला था और डी के लिए one upon under root two और D X square minus Y square के लिए हमने निकाला था one upon under root four. अब आइए मॉलिकुलर ऑर्बिटल डायग्राम को हम वन बाय वन देखते हैं। तो ये हमारे हो गए मेटल्स के ऑर्बिटल। ये हमारा मेटल का डी ऑर्बिटल हो गया 1 2 3 4 5, और ये डी हो गया, ये एस हो गया और ये पी हो गया। डी में दो टू पार्ट में डिवाइड होते हैं, एक टी टू जी और ई जी। एस का हमारा ए वन जी होता है और पी का हमारा क्या होता है, टी वन यू होता है। ऐसे ही अगर हम लिगैंड की बात करें तो लिगैंड में भी कितने ऑर्बिटल हो जाएंगे, टोटल कितने हैं इसमें, five one six seven eight nine, ठीक है। लेकिन इसमें से पार्टिसिपेट कितने कर रहे हैं, यहाँ के टू और यहाँ के वन टू थ्री फोर, तो टोटल सिक्स ऑर्बिटल्स। तो हम सिक्स लिगैंड लेंगे, one two three four five six. इसमें से एक एस ऑर्बिटल होगा, ठीक है, थ्री पी ऑर्बिटल होंगे और टू डी ऑर्बिटल होंगे। डी ऑर्बिटल भी कौन से ले रहे हैं हम, क्योंकि हम सिग्मा बॉन्ड फॉर्म कर रहे हैं, तो ईजी ऑर्बिटल होंगे, टी वन यू होंगे और ए जी वन होंगे। अब हम इसको ओवरलैप कराते हैं। अच्छा, ओवरलैपिंग का जो एनर्जी ऑर्डर होता है वो क्या होता है, ए वन जी होता है, उससे ज़्यादा टी वन यू होता है, उससे ज़्यादा ई जी का होता है, उससे ज़्यादा टी टू जी का होता है। फिर एंटी बॉन्डिंग में ई जी एंटी बॉन्डिंग, फिर A one G anti bonding, फिर T one U anti bonding. Okay बेटा, अब समझते हैं। जैसे हमारा सबसे पहले एनर्जी ऑर्डर हम किसका लिखेंगे, A one G. A one G यहाँ पे ये है, ठीक है, ये हमारा मेटल का ए वन जी है। अगर हम लिगैंड का देखें तो ये हमारा ये है ए वन जी। अब इसका और ये जो मेटल है, ये ये मेटल का हो गया और ये हमारा क्या हो गया, लिगैंड का हो गया। ये आपस में कंबाइन करेंगे तो एक बॉन्डिंग बनेगा। ओके बेटा, ठीक है, और दूसरा क्या बन जाएगा हमारा, एंटी बॉन्डिंग, ये बना। कोई डाउट नहीं। अब इसके बाद क्या आ जाएगा, टी यू। टी यू हमारा क्या है, पी ऑर्बिटल्स। पी ऑर्बिटल्स और यहाँ पे क्या है हमारे, ये हैं पी ऑर्बिटल्स। इनका जब हम कंबाइन करेंगे तो पहले तो हमारे बॉन्डिंग बनेंगे इसके साथ। ये बेटा थोड़ा आप लोग ऊपर बनाइएगा, मुझसे थोड़ा नीचे बन गया है, तो ये है ये, ठीक। ये हमारा क्या हो जाएगा, पी ऑर्बिटल का, और ये है हमारे तीन पी ऑर्बिटल्स जिसका टी वन है, सिमेट्री मैच कर रही है, तो इसका एंटी बॉन्डिंग भी बनेगा। अच्छा ध्यान रहना चाहिए, एंटी बॉन्डिंग देखो आपका ए वन का एंटी बॉन्डिंग है और ए वन से ज़्यादा टी वन की एंटी बॉन्डिंग है, तो ए वन से ऊपर टी वन की एंटी बॉन्डिंग हमें बनानी है। ये एनर्जी ऑर्डर है, ठीक। अब क्या हो गया हमारा, एस, एस ऑर्बिटल से मैच हो गई सिमेट्री लिगैंड की, पी ऑर्बिटल की सिमेट्री मैच हो गई लिगैंड से। अब बनाते हैं हम क्या, अब हम बनाते हैं अपना इजी ऑर्बिटल, ठीक है। इसके बाद क्या है, इजी ऑर्बिटल। यह ये हमारा मेटल का इजी ऑर्बिटल है और ये हमारा लिगैंड का इजी ऑर्बिटल है ये। तो अब हम इजी के लिए बनाएंगे, ये मेटल हो गया, ये लिगैंड हो गया और ये हमारे क्या हो गए, मेटल्स के इजी ऑर्बिटल्स हो गए। ये मुझसे थोड़ा सा नीचे बन गया, इसको आप थोड़ा ऊपर ही बनाएगा, ठीक है। इसका एन, एंटी बॉन्डिंग बनाना है तो एंटी बॉन्डिंग देखो इजी का सबसे नीचे है, ठीक है, तो हम इन दोनों से नीचे इजी का एंटी बॉन्डिंग बनाएंगे ये।
ठीक है, अब लिगेंड के सारे ऑर्बिटल्स क्या हो गए, कंज्यूम हो गए, और आपके मेटल के भी ऑर्बिटल्स क्या हो गए, कंज्यूम हो गए, लेकिन मेटल के तीन ऑर्बिटल्स हमारे बचे रह गए जो बिटवीन द एक्सेस थे, तो उनको हम एज अ नॉन बॉन्डिंग यहाँ पे तीन ऑर्बिटल्स को लिख लेते हैं और लिख लेंगे टी टू जी। ओके, तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा। इसको हम बोलेंगे मेटल डी ऑर्बिटल्स, ये हमारे एल जी ओज हो जाएंगे और ये metal orbital of M L six octahedral के लिए ये डायग्राम बनेगा। तो आई होप आपको ये डायग्राम समझ में आया होगा। बेटा मुझसे थोड़ी सी फॉल्ट ये हो गई कि मैंने इसको बहुत नीचे कर लिया, इसको आप यहाँ पे बनाना, यहाँ पे बनाना, तो ये जो ये वाला जो नीचे झुक के आ रहा है, नीचे नहीं झुकना चाहिए, थोड़ा ऊपर ही आना चाहिए था। तो बस आप इसमें करेक्शन कर लीजिएगा। आई होप आपको समझ में आया होगा। कोई दिक्कत होगी तो you can ask in comment box. Thank you.